नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। डीएलएड थर्ड सेमेस्टर का कंप्लीट कोर्स ऑलरेडी हम करा चुके हैं, प्लेलिस्ट में जाएंगे, सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वन लाइनर, एमसीक्यू या मैराथन क्लास, ये सारी चीज़ें। 2023 के पेपर हम आपको फिर से करा रहे थे, तो 2023 में इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा हो तो साइड में बटन पिछला वाला पेपर का सॉल्यूशन मिल जाएगा। आज हम देखेंगे थर्ड सेमेस्टर का कंप्यूटर का 2023 का पेपर का सॉल्यूशन। स्टार्ट करते हैं एमसीक्यू से। सबसे पहला प्रश्न है आपका, संचार की जो प्रक्रिया है उसमें मूल तत्व कौन से होते हैं? सूचना, स्रोत, प्रसारण और प्राप्ति या सभी। तो सभी आपके संचार की प्रक्रिया में मूल तत्व के अंतर्गत आते हैं। आठ आवश्यक तत्व भी हैं इसमें, स्रोत, संदेश, चैनल, रिसीवर, प्रतिक्रिया, पर्यावरण, संदर्भ और हस्तक्षेप। आईसीटी की फुल फॉर्म क्या होती है? सूचना और संचार प्रसारण, सूचना और संचार प्रसंग, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, इस तरीके से ऑप्शन है। आंसर आपका ऑप्शन सी, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी आपका सही होगा। और इंग्लिश में फुल फॉर्म होती है इसकी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी। अगला है नेटस्केप नेविगेटर, ये आपका क्या है? वेब ब्राउजर है, नेट साइट है, हार्डवेयर है, चैटिंग है। तो नेटस्केप नेविगेटर आपका एक प्रकार का वेब ब्राउजर होता है। नेटस्केप नेविगेटर 1994 में नेटस्केप कम्युनिकेशंस कॉरपोरेशन द्वारा जो है वो बनाया गया था। अगला है एडुसेट को किस वर्ष एक कृत्रिम उपग्रह के रूप में स्थापित किया गया था? 2007, 1, 2004 या सन 2000। तो एजुसेट की अगर बात करेंगे तो 2004 में ये एक कृत्रिम उपग्रह के रूप में स्थापित किया गया था। ऑप्शन हो जाएगा आपका सी वाला। पांचवा बहुविकल्पीय है कि इनमें से स्टोरेज यूनिट कौन सी है? DVD, pen drive, hard disk या सभी। स्टोरेज यूनिट आपका हार्ड डिस्क होती है, जहां पर आप अपना डाटा स्टोर कर सकते हैं, और वही बात यहाँ पर लिखी है। तो पांचवें बहुविकल्पीय आते हैं, बढ़ते हैं अब अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की तरफ। अति लघु में छठा नंबर प्रश्न है कि सर्वर किसे कहते हैं? तो कोई भी कंप्यूटर या डिवाइस, ये का लिखा हुआ है, कोई भी कंप्यूटर या डिवाइस जो अनुप्रयोग या फिर सेवा प्रदान करता है उन्हें हम सर्वर कहते हैं। और सर्वर के द्वारा आप अपना डाटा भी भेज सकते हैं या अपलोड कर सकते हैं उसके थ्रू, तो वो भी चीज़ यहाँ पर आप बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यू आर एल, यहाँ पर एल होगा, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? नहीं, आई है, अच्छा ठीक है, वो यू आर एल अलग होता है, वहाँ पर यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है, ये पर यू आर आई पूछा गया था। तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर। और एक यू आर आई वर्णों का एक अद्वितीय अनुक्रम है जो एक अमूर्त या भौतिक संसाधन की पहचान करता है, जैसे वेब पेज पर संसाधन, मेल पता, फोन नंबर, किताबें, वास्तविक दुनिया की वस्तुएं जैसे लोग और स्थान, अवधारणाएं। कंप्यूटर नेटवर्क में मैन का फुल फॉर्म क्या होता है? मैन का पूरा नाम पूछा गया तो मैन की फुल फॉर्म होती है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। ये एक ऐसा उच्च गति वाला नेटवर्क है जो आवाज़, डाटा और इमेज को 200 मेगाबाइट प्रति सेकंड या इससे अधिक गति से डाटा को 75 किलोमीटर दूरी तक ले जाता है। लैन से बड़ा होता है, लैन आपका लोकल एरिया नेटवर्क होता है, इससे ये बड़ा होता है, और वैन से ये छोटा होता है, वैन आपका वाइड एरिया नेटवर्क जो है ये होता है। इस नेटवर्क के द्वारा एक शहर को दूसरे शहर से जोड़ा जाता है। ये लास्ट वाला जो पॉइंट लिखा हुआ है इसको आप याद रखिएगा, मेन ये पॉइंट आप लिख दीजिएगा। डिजिटल श्यामपट्ट क्या है? तो एक बुद्धिमान तालिका, एक इलेक्ट्रॉनिक और इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड जिसका यूज़ कंप्यूटर और प्रोजेक्टर के साथ संयोजन में किया जाता है। डिजिटल बोर्ड के कुछ टाइप भी हैं यहाँ पर, जैसे इंफ्रारेड स्कैन के आधार पर एक ऑपरेशन, एक प्रतिरोधी बटन का संचालन आधारित इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पेन के रूप में काम करे और एक आईआर पेन के आधार पर एक आईआर पेन का संचालन। अगला स्मार्ट क्लास से क्या मतलब होता है? स्मार्ट क्लास एक उन्नत क्लासरूम होता है जहाँ पर जितने भी लेटेस्ट सारी टेक्नोलॉजी है वो बेसिकली आपको देखने को मिलती हैं। तो आधुनिक शैक्षिक प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी उपकरणों से सुसज्जित होती हैं। अब यहाँ पर कौन कौन से उपकरण हैं, जैसे डिजिटल व्हाइट बोर्ड हो गया, प्रोजेक्टर हो गया, गोलियां यहाँ पर जो लिखा हुआ है नहीं भी लिखेंगे तो चल जाएगा। जो मेन मेन पॉइंट है ना वो आप जरूर हाईलाइट करिए, जैसे लैपटॉप हो गया, शिक्षा सुधा, मजबूत शिक्षा प्रबंधन प्रणाली, ये आपका है। तो स्मार्ट क्लास के अंतर्गत ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। अगला कह रहा है ई पुस्तकालय जो है वो किसे कहते हैं? ई पुस्तकालय किसे कहते हैं? तो आप कहेंगे एक डिजिटल पुस्तकालय जिससे अभिप्राय होता है इलेक्ट्रॉनिक प्रारूप में एकत्रित दस्तावेज से जो internet, CD, ROM, computer disk पर उपलब्ध होते हैं। एक पाठक पत्र पत्रिका, पुस्तकों, दृश्य प्रतिछायाओं, ध्वनि पंजिकाओं को एक दृश्यों को ग्रहण करने में समर्थ होते हैं। ई पुस्तकालय को ऐसे समझिए कि जैसे मान लीजिए किताब आप ऑफलाइन पढ़ते हैं, एक किताब आप जा कर के वेबसाइट के थ्रू पढ़ते हैं, पीडीएफ फॉर्मेट के थ्रू पढ़ते हैं, तो वो आपका ई पुस्तकालय में आ जाएगा। अब यहाँ से आपके स्टार्ट होंगे प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न। तो लघु उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट करने से पहले जो भी चैनल पर नए हो वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करते रहिएगा। और कोई कमेंट में ना मिले किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई video like one liner, MCQ या लघु या अतिलघु या मैराथन या कोई प्रीवियस ईयर, तो आप कमेंट कर दीजिएगा, लिंक हम प्रोवाइड करा देंगे। इसके अलावा वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करते रहिएगा। टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो Balaji Study Adda सर्च करके जुड़ सकते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह कि शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर का क्या यूज़ होता है। तो पहला यूज़ होता है सुविधा के रूप में, क्योंकि कंप्यूटर टेक्नोलॉजी जो है इसका शिक्षा में उपयोग होने से विद्यार्थियों का जीवन में काफ़ी सुविधाजनक हो जाता है, कोई भी काम है वो आसान हो जाता है। विद्यार्थियों के प्रदर्शन में सुधार आता है जब कंप्यूटर का शिक्षा के क्षेत्र में यूज़ होता है तो इसका सीधा असर विद्यार्थी के प्रदर्शन पर पड़ता है। रिसर्च और जानकारी में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। प्रोजेक्ट को पूरा करने में कंप्यूटर आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकता है। कंप्यूटर उन प्रोजेक्ट की सही और सटीक जानकारी प्रदान करता है जिससे आपका प्रोजेक्ट प्रोजेक्टर तेज़ी से पूरा हो जाए। कंप्यूटर कुशलता को बढ़ाता है। जब आप कंप्यूटर का उपयोग करने लगते हैं तब आपके अंदर कौशल अपने आप ही बढ़ते जाते हैं। कंप्यूटर में आपको किसी दस्तावेज को सेव करना सीखा या भी एक कौशल जो कि कंप्यूटर के कारण ही आपके अंदर आता है।
बाकी कंप्यूटर के क्षेत्र में कंप्यूटर का उपयोग पूछा गया है तो और भी बहुत से अपने आप से पॉइंट बना करके यहाँ पर लिख सकते हैं। अगला है विकिपीडिया की उपयोगिता पर प्रकाश डालिए। सबसे पहले तो बेसिक समझिए विकिपीडिया होता क्या है। तो एक प्रकार से सूचनाओं के भंडारण को लेकर के आप कह सकते हैं, क्योंकि जैसे आप कोई चीज़ सर्च करते हैं गूगल पे तो आपको विकिपीडिया वेबसाइट के थ्रू सारी इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। तो ये तो हो गया आपके दिमाग में बेसिक स्ट्रक्चर। अब थ्योरी के फॉर्म में देखिए तो विकिपीडिया एक मुक्त ज्ञानकोश है जो दुनिया भर के योगदानकर्ता जो हैं उनके द्वारा संपादित किया जा रहा है। संपादित का मतलब होता है ना, उसमें एडिट करके नया डाटा जोड़ना है, मॉडिफाई करना है, तो वो सारी चीज़ें। ये बहुभाषी होता है, मल्टीपल लैंग्वेजेस होती हैं, आपको इंग्लिश में पढ़ना है, हिंदी में पढ़ना है, नीचे लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन होता है। वेब आधारित मुक्त सामग्री ज्ञानकोश परियोजना है। विकिपीडिया शब्द दो शब्दों विकी तथा एनसाइक्लोपीडिया से बना हुआ है। विकिपीडिया संयुक्त रूप, ये पॉइंट जरूर याद रखिएगा, विकिपीडिया संयुक्त रूप से समस्त विश्व के योगदानकर्ताओं द्वारा लिखा जाता है, कोई भी इसका संपादन कर सकता है। विकिपीडिया एक मुफ्त सामग्री वाला ऑनलाइन विश्वकोश है जिसे विकिपीडिया के नाम से जाने जाने वाले स्वयंसेवक के एक समुदाय द्वारा खुले सहयोग और विकी आधारित संपादन प्रणाली मीडिया विकी के उपयोग के माध्यम से लिखा और प्रबंधित किया जाता है। अगला है कंप्यूटर के मुख्य अंगों का वर्णन कीजिए। तो कंप्यूटर के मुख्य अंग में हार्डवेयर आता है, सॉफ्टवेयर आता है। हार्डवेयर क्या होता है? तो कंप्यूटर के भौतिक जो हिस्से होते हैं जिन्हें हम देख या छू सकते हैं वो आपके हार्डवेयर कहलाते हैं। जैसे मशीनी भाषा या इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक, ये सभी जो इसमें बेसिक सा जो इसमें पॉइंट लिखा है ना कि छू सकते हैं जिनको हम, वो या जिनको हम देख सकते हैं, वो सब हार्डवेयर में आते हैं। सॉफ्टवेयर क्योंकि इंस्टॉल होते हैं उनको तो आप देख नहीं सकते, उनको तो छू नहीं सकते। तो सॉफ्टवेयर में किसको रखेंगे हम? कंप्यूटर को जो निर्देश देते हैं उसकी एक नियत भाषा होती है और इसे मशीन लैंग्वेज या मशीन की भाषा कहा जाता है। इसी मशीन की भाषा में जो दिए जाने वाले निर्देश होते हैं उनको कहते हैं हम प्रोग्राम। सॉफ्टवेयर क्या करता है? उन प्रोग्रामों को कहा जाता है जिनको हम हार्डवेयर पर चलाते हैं। तो हार्डवेयर पर चलाने का मतलब ये है कि जैसे आपका में लैपटॉप में रैम इंस्टॉल है, आपके में हार्ड डिस्क इंस्टॉल है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो क्या काम कर रही हैं? हार्डवेयर का काम कर रही हैं। और जब कुछ इंस्टॉल कर रहे हैं तो हार्ड डिस्क में इंस्टॉल कर रहे हैं, तो हम जो सॉफ्टवेयर चला रहे हैं वो आपका उसी हार्डवेयर पर चला रहे हैं। वही बात यहाँ पर की गई है। बाकी बिना सॉफ्टवेयर के कंप्यूटर से कोई भी काम करा पाना असंभव होता है। अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, इसकी बात करें तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के मुख्य तीन घटकों में से एक ये आपका आता है, जिसमें मेमोरी यूनिट और कंट्रोल यूनिट ये आपके जो है वो शामिल होते हैं।
कंट्रोल यूनिट जो होता है ये हार्डवेयर की क्रियाओं को नियंत्रित और संचालित करता है। ये इनपुट आउटपुट क्रियाओं को भी नियंत्रित करता है, साथ ही मेमोरी और एएलयू के मध्य डाटा के आदान प्रदान को भी निर्देशित करता है। तो ये है कंट्रोल यूनिट। क्वेश्चन ये है सीधे कंट्रोल यूनिट, एएलयू यानी arithmetical arithmetic logic unit, direct भी पूछ ले आते हैं आपके अति लघु में, तो ये आप एक एक लाइन में, दो दो लाइन में याद रखिएगा। यहाँ पर जो पूछा था ना वो कंप्यूटर के मुख्य अंग पूछे थे, तो अंगों के आधार पर ही हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, फिर सॉफ्टवेयर के बाद ही इसलिए उसको डिफाइन कर दिया गया था एक साथ। अगला है शैक्षिक दूरदर्शन सेवाओं की विशेषता बताइए। तो विश्व के बहुमुखी गत्यात्मक और शक्तिशाली माध्यम के रूप में दूरदर्शन के द्वारा शिक्षा को प्रभावित करना उत्तम कार्य है। संचार का नवीनतम माध्यम है और शिक्षण अधिगम के लिए एक नवाचार के रूप में काम करता है। इसका प्रभावशाली जो उपयोग है वो अधिगम के मौलिक नियमों पर आधारित है। दूरदर्शन का पूर्ण उपयोग छात्रों में अधिगम के लिए और अधिक उत्तरदायित्व ग्रहण करने के लिए नवीन प्रोत्साहन प्रदान करता है। दूरदर्शन स्वयं एक शक्तिशाली इकाई नहीं है, वरन ये एक यंत्र है जो किसी विशेष शैक्षिक परिस्थिति में उपयोग में लाया जा सकता है। शैक्षिक दूरदर्शन की विशेष सार्थकता इस तथ्य में है कि वह सभी प्रकार की दृश्य श्रव्य सहायक सामग्री जो है उसका भी यूज़ कर सकता है। तो ये लघु उत्तरीय प्रश्न में आपको इतना तो लगभग लिखना ही पड़ेगा, बाकी कुछ पॉइंट आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं दूरदर्शन को लेकर के, क्योंकि कई शैक्षिक कार्यक्रम भी चलाए जाते हैं दूरदर्शन पे, आपने देखा होगा, तो वो आप इसमें लिख सकते हैं। दूरदर्शन के माध्यम से बहुत दूर तक लोगों तक पहुंच हो पाती है, वो भी तो एक माध्यम है। तो ये सारी चीज़ें आप इसमें अपने आप से भी लिख सकते हैं। अगला है वर्तमान समय में ऑनलाइन शिक्षण के महत्व पर प्रकाश डालिए। तो ऑनलाइन शिक्षण जो है, आप ऑनलाइन पढ़ते हैं, इसका क्या महत्व है, आप खुद से सोचिए, अपने आप से लिखिए कि शिक्षा हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। आज शिक्षा प्राप्त करने का इतना आसान तरीका मौजूद है कि हमें शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आज के समय में इंटरनेट जैसी सुविधाएं घरों में उपलब्ध हैं और आजकल गांव हो या शहर, हर जगह ऑनलाइन शिक्षा का बहुत प्रचलन हो रहा है। हम देश विदेश कहीं भी ऑनलाइन शिक्षा से जुड़ सकते हैं। आज ऑनलाइन शिक्षा छात्रों के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो रही है। यहाँ पर महत्व को लेकर के जिस प्रकार से लिखा है ना, तो बेसिक बेसिक पॉइंट लिखें आप, थोड़े बहुत अच्छे पॉइंट भी इसमें जोड़ सकते हैं कि ऑनलाइन शिक्षा जो है आपके आने जाने के समय को बचाता है। ऑनलाइन शिक्षा जो है आप अपने अनुसार जो शिक्षक है उनका चुनाव कर सकते हैं, बेहतर शिक्षक का चुनाव कर सकते हैं। ऑनलाइन शिक्षक को लेकर के महत्व को लेकर के बात की गई ना, यहाँ पर जो बात की गई वो तो यही कहा गया कि प्रचलन हो रहा है, तो उसके बारे में बताया गया है। तो थोड़े बहुत पॉइंट आप अपने आप मॉडिफाई कर लीजिएगा। अगला, यातायात के क्षेत्र में इंटरनेट की उपयोगिता पर प्रकाश डालिए। तो इंटरनेट यातायात संपूर्ण इंटरनेट के भीतर या इसके घटक नेटवर्क के कुछ नेटवर्क लिंक में डेटा का प्रवाह है।
सामान्य यातायात माप कुल मात्रा बाइट के गुणांक गुणक जो हैं उनकी इकाइयों में या निश्चित समय इकाइयों में लाइट्स में संचरण दर के रूप में होते हैं। चूँकि इंटरनेट की टोपोलॉजी पदानुक्रमित नहीं है, इसलिए कुल इंटरनेट यातायात के लिए माप का एक भी बिंदु संभव नहीं है। वॉल्यूम और वृद्धि के संकेत के लिए टीयर वन नेटवर्क प्रदाताओं के पियरिंग पॉइंट से यातायात डेटा प्राप्त किया जा सकता है। हालांकि ऐसा डेटा एकल सेवा प्रदाता के नेटवर्क के भीतर रहने वाले यातायात और निजी पियरिंग पॉइंट्स को पार करने वाले यातायात को बाहर करता है। यहाँ पर जो बात हो रही है यातायात के क्षेत्र में इंटरनेट की उपयोगिता, शब्दों का चयन थोड़ा सा यहाँ पर कठिन देखने को मिल रहा है, आप किस प्रकार से जोड़ सकते हैं। तो यातायात में देखा होगा आपने आजकल चौराहों पर लगा रहता है सीसीटीवी फुटेज वगैरह, तो इंटरनेट के थ्रू ही तो उसको आप एक्सेस कर पाते हैं, कहीं से भी देख पाते हैं। इसके अलावा गाड़ियों में जीपीएस की सुविधा होती है, वो भी आप इंटरनेट के थ्रू जो है वो एक्सेस कर पाते हैं। इसके साथ साथ आपको अगर टिकट वगैरह बुक करना होता है, ट्रेन टिकट है, बस टिकट है, ये सारी चीज़ें आप यातायात के साधन के रूप में इंटरनेट के यूज़ के थ्रू ही तो बुक करते हैं, तत्काल टिकट वगैरह। तो कुछ चीज़ें हैं जो आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं, कुछ चीज़ें आप यहाँ से ले सकते हैं, तो इस प्रकार से लिख पाएंगे। लास्ट आपका क्वेश्चन अट्ठारह नंबर है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से आप क्या समझते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग को अगर आप आसान सी भाषा में समझें तो जब आप वीडियो कॉल किसी से करते हैं तो वही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होता है। अब यहाँ पर जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की हम बात करेंगे तो इस पर दो या दो से अधिक दूरस्थ पार्टियों के बीच लाइव दृश्य कनेक्शन जो आमने सामने की बैठक का अनुकरण करते हैं वही आपका हो जाएगा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग महत्वपूर्ण है क्योंकि यह उन लोगों को जोड़ती है जो आमतौर पर आमने सामने संबंध बनाने में सक्षम नहीं होते। मतलब कोई यहाँ बैठा है, कोई पेरिस में बैठा है, तो वीडियो कॉल से आप कर सकते हैं बात। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग दो स्थानों के बीच स्थिर छवियों और पाठ का प्रसारण प्रदान करता है। कई स्थानों के बीच पूर्ण गति वीडियो छवियों और उच्च गुणवत्ता वाले ऑडियो का प्रसारण भी प्रदान करता है। बहुत ही शुद्ध भाषा लिखी गई है। छवि मतलब होता है इमेज वगैरह, जो वीडियो इमेज होती है ना वो उधर दिखाई देती है। हाई क्वालिटी वाला जो ऑडियो है उसको आप इधर से उधर बातचीत कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें आप इसमें लिख सकते हैं। वो तो आप खुद भी वीडियो कॉल करते ही हैं, तो उसको शिक्षा के क्षेत्र में या क्या लाभ है उसके क्षेत्र में लिख सकते हैं। तो ये था हमारे पूरे पेपर का सॉल्यूशन। अब वीडियो को समाप्त करने से पहले एक क्वेश्चन पूछेंगे हम आपसे भी, जिसका आंसर वीडियो के मेन कमेंट में आप बताइएगा। तो वीडियो को समाप्त करने से पहले ये प्रश्न आपके लिए है, समावेशी शिक्षा जो आपका पेपर नंबर टू है वहां से एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं। 2023 के पेपर में पूछा गया था कि अल्फ्रेड बिने जो है उन्होंने पहला बुद्धि परीक्षण किया था 1901, 1901 के बाद 1905 ऑप्शन नंबर सी और बी ऑप्शन 1879, डी ऑप्शन 1911, इस तरीके से ऑप्शन है। अपने आंसर वीडियो के मेन कमेंट में बताइएगा, एबीसीडी में से कौन सा सही होगा, या सन लिख करके भी बता सकते हैं। और साथ ही साथ वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करते रहिएगा। आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो Balaji Study Adda सर्च करके जुड़ सकते हैं और प्लेलिस्ट में जाएंगे तो थर्ड सेमेस्टर से रिलेटेड सारी चीज़ें मिल जाएंगी। बाकी कमेंट कर दीजिएगा इसी वीडियो के लिंक में, और हम आपको सारी लिंक जितनी भी हैं प्रोवाइड करा देंगे एक साथ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद।